जी अस्सलाम वालेकुम। कैप सेवन आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर 75 आज के लेक्चर में एक तो हम प्रैक्टिस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कल आपको होम असाइनमेंट दी गई थी चैप्टर फोर की, जो कि आपके पास एक बड़ा अच्छा मौका था चैप्टर फोर की रिवीजन करने का। पंद्रह बीस मिनट में रिवीजन हो जानी चैप्टर की और पंद्रह बीस मिनट में ही आपने केस स्टडीज भी अटैम्प्ट कर लेनी थी, जो कि नहीं किया आपने। तो असाइनमेंट को डिस्कस करेंगे। चले क्लास में कुछ ना कुछ कंसेप्ट हमारे इसके चैप्टर फोर के रिवाइज हो जाएंगे। फिर इसके बाद करंट टॉपिक है, चैप्टर इलेवन चल रहा है हमारा, उसमें बुक्स ऑफ अकाउंट्स के बारे में हमने पढ़ लिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को स्टार्ट किया था। फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले लर्निंग ऑब्जेक्टिव में कुछ कंसेप्ट हमने पढ़ लिए थे। आज इंशाल्लाह हम इस कंसेप्ट को कंप्लीट करेंगे। इस सारे कंसेप्ट जो इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव में हैं इनको स्टडी कर लेंगे। पहले प्रीवियस लेक्चर में से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लीजिए। कल के लेक्चर में से वो क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाली बात याद है आपको? तो वो क्या लिखाया था? वो तीन छः तीन बारह, तीन छः तीन बारह, और फिर इसके बाद इसके नीचे डे, ये तो मंथ थे ना, मंथ थे। फिर इसके बाद नीचे डेज भी लिखाया था, थर्टी सिक्सटी थर्टी वन ट्वेंटी। शाबाश। इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट। चलिए अब हम चैप्टर फोर वॉल्यूम टू के क्वेश्चंस कर रहे हैं। ये बेसिकली आपकी ईद की असाइनमेंट है जो ना आपने ईद पे की और ना ही अब कर रहे हैं। कल करेंगे। ऑन इकतीस दिसंबर 2020 Ali was appointed as a chief executive of Pearl Limited, a listed company. Ali chief executive appoint हुआ क्योंकि अली असाइनमेंट किया करता था, अली रिवीजन कर, किया करता था। अली ने विद इन आर्टिकल्स क्वालिफाई कर लिया। फिर उसके बाद उसे जल्द ही पर्ल लिमिटेड वाले कहने लगे हम तो आपका इंतज़ार कर रहे थे, आइए। और पर्ल लिमिटेड ने इकतीस दिसंबर 2020 को अली को चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंट कर लिया। और ये छोटी मोटी कंपनी ना समझे, लिस्टेड कंपनी है। अंडरलाइन करें, किस किस को अंडरलाइन करना पड़ा? लिस्टेड कंपनी को और चीफ एग्जीक्यूटिव को भी। अली को ना अंडरलाइन कर भाई, अली का आपसे कोई ताल्लुक नहीं है। अली असाइनमेंट अभी बताया, अली असाइनमेंट करने वाला है, अली रिवीजन करने वाला है, अली रोज का काम रोज करता है।
Thank you sir.
इन अब ये ना कहना मुझे प्यार से अली कहते हैं,
मेरा नाम ही अली है। मेरा नाम ही अली है।
अली नाम भी बदल हो गए। In March 2021 he informed the board that on 15 February 2021 his spouse was appointed as a director in a brokerage house. हैं?
गलत हो गया।
हैं? बड़े लोग उनको मिलते भी बड़े लोग हैं, हैं? तो वो भी चीफ एग्जीक्यूटिव, स्पाउस भी चीफ एग्जीक्यूटिव, ठीक है, was appointed as a director in brokerage house. इसमें किसको अंडरलाइन करना है?
उसकी वाइफ को डायरेक्टर डायरेक्टर
स्पाउस को नहीं करना, डायरेक्टर को और ब्रोकरेज हाउस को पहले अंडरलाइन करो। हाँ, फिर हाँ, फिर उसके बाद अच्छा आप मुझे बताइए इसमें प्रॉब्लम क्या है?
हाँ, लिस्टेड कंपनी के केस में दो एडिशनल डिस्क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है। अच्छा, मेरा पहला सवाल ये है, क्या ये चीफ कंपीटिंग बिजनेस वाला केस है? चीफ एग्जीक्यूटिव पे एक तो कंडीशन लगती है कंपीटिंग बिजनेस वाली, तो कंपीटिंग बिजनेस में एंगेज नहीं हो सकता, वो भी नहीं हो सकता, और स्पाउस और माइनर चाइल्ड भी नहीं हो सकते। क्या ये कंपीटिंग बिजनेस का केस है? नहीं, कंपीटिंग बिजनेस का केस नहीं है, क्या ठीक है, वो ब्रोकरेज का। ये डिस्क्वालिफिकेशन, लेकिन मेरा सवाल ये है, डिस ये तो डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर में था ब्रोकरेज वाले, चीफ एग्जीक्यूटिव डीम डायरेक्टर है, इसका मतलब ये हुआ जो डायरेक्टर्स की डिस्क्वालिफिकेशन वाली रिक्वायरमेंट है चीफ एग्जीक्यूटिव पे भी अप्लाई होगी। मेरा दूसरा सवाल, ये ब्रोकर और डिफॉल्टर और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वाले जो दो पॉइंट्स थे ये तो लिस्टेड कंपनी के लिए थे, तो ये लिस्टेड कंपनी है, शाबाश। Under the provisions of Companies Act, evaluate the impact of appointment of Ali's spouse on his appointment and on PL. अच्छा, ये अहम लफ्ज़ था, बल्कि पहली दफ़ा जब मैंने खुद इस क्वेश्चन को पढ़ा तो जल्दी जल्दी में मैं सिर्फ अली की अपॉइंटमेंट पे कमेंट किया, हालांकि उसने लिखा था ऑन पीएल। आपने पीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिस्कस करना है, तो अली के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिस्कस करना है। अली पे इसका क्या इंपैक्ट हुआ? डिसक्वालीफाई होगा। क्यों? क्योंकि लिस्टेड कंपनी के केस में अगर कोई डायरेक्टर खुद या स्पाउस ब्रोकरेज हाउस, अच्छा इसमें मुझे ये बताइए, ब्रोकरेज वाली प्रोविजन में चाइल्ड है कि नहीं? सिर्फ स्पाउस कवर होता है। ये आपने ध्यान रखना है कंपनी लॉ में किस जगह पे कौन सा रिलेशनशिप यूज हुआ है, इसका खास तौर पे ध्यान रखना है, इसमें वो केस स्टडी में घुमाता है। तो इसका इम्पैक्ट क्या हुआ कि 15 फरवरी को चूंकि वो उस वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव था, उसके स्पाउस ब्रोकरेज हाउस में डायरेक्टर अपॉइंट हुई ब्रोकरेज हाउस, तो डिस्क्वालिफिकेशन अराइज हो गई। क्या डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया हिट हो गया? बिल्कुल, लिस्टेड कंपनी है, स्पाउस है और ब्रोकरेज हाउस, तो डिस्क्वालिफिकेशन। अली पे क्या इंपैक्ट हुआ इसका? डिस्क्वालीफाई हो गया। अब पीएल कंपनी पे इसका इंपैक्ट क्या हुआ? कैजुअल वैकेंसी अराइज हो गई 15 फरवरी से। अच्छा, 15 फरवरी से पहले के फैसले वगैरह जो काम किया वो ठीक है, 15 फरवरी के बाद अब ये अली चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं रहा, डिस्क्वालीफाई, कैजुअल वैकेंसी क्रिएट हो गई। और मेरा भाई मुझे बताएगा ये कैजुअल वैकेंसी, मेरा ये ख्याल है कि, कि फिल करना लाजमी नहीं है। लाजमी है, किसने फिल करनी है और कब करनी है? डायरेक्टर्स ने फिल करनी है कैजुअल वैकेंसी, कब करनी है? विद इन 14 डेज। शाबाश, ठीक है। चीफ एग्जीक्यूटिव की कैजुअल वैकेंसी याद रखें हर सिचुएशन में फिल करना लाजमी है। डायरेक्टर की कैजुअल वैकेंसी कुछ में फिल करना लाजमी है, कुछ में नहीं। लिस्टेड हो तो लाजमी है, अनलिस्टेड कंपनी हो तो डायरेक्टर कैजुअल वैकेंसी फिल करना लाजमी नहीं है, आ, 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 अगर, अगर मिनिमम नंबर पूरे हो रहे हो।
हाँ, और मिनिमम नंबर क्या है डायरेक्टर्स के? लिस्टेड में सात, अनलिस्टेड में तीन, प्राइवेट में दो और सिंगल मेंबर कंपनी में एक। ठीक है, हाँ, सिंगल मेंबर कंपनी से याद आ गया कल का कंसेप्ट मुझे कि कौन सा, कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की अप्रूवल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करते हैं, लेकिन उसकी ऑथेंटिकेशन ए, एक चीफ एग्जीक्यूटिव, एक डायरेक्टर
और सी एफ ओ, सी एफ ओ,
और अगर लिस्टेड कंपनी है तो सीएफओ करता है, और अगर चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान में नहीं है तो दो डायरेक्टर।
अगर चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं है तो दो डायरेक्टर और सिंगल मेंबर के चक्कर में
इसके नीचे अगली लाइन लिखी थी जो मुझे याद है, सिंगल मेंबर कंपनी में एक, एक अकेला ही डायरेक्टर वही, वही होता है, वो, वही सारा कुछ साइन सुन कर देगा। ठीक है, वो भी ना हो, नहीं तो वो होगा सिंगल मेंबर कंपनी। जी, इसमें कोई प्रॉब्लम, कोई डिस्कशन करना चाहते हो किसी पॉइंट के ऊपर? इसमें सबसे अहम चीज़ ये थी कि आपने अली के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिस्कशन करनी थी और पीएलबी रिक्वायरमेंट में दोनों चीज़ें शामिल हैं। आगे चलें जी, next volume 2 chapter 4 question 6, explain whether or not following statements are in accordance with provisions of Companies Act and support your answer with reason. बताना है कि ये कंपनीज एक्ट के मुताबिक है कि नहीं और रीजंस बतानी है, सपोर्ट करना है अपने आंसर को। पहला, the first chief executive of company retires on completion of 1 year.
No sir, सब पहले एजीएम पे डायरेक्टर होगा और या छोटे नोटिस पे,
First chief executive retire होता है फर्स्ट एजीएम और शॉर्टर पीरियड, ये शॉर्टर पीरियड वाली शाबाश।
फर्स्ट एजीएम पे या छोटे नोटिस पे,
फिर एक, एक गलती तो हमने इसमें ढूंढ ली। फिर कह रहा है the subsequent chief executive must be appointed by shareholder within 30 days from the date of retirement of first chief executive. No, no, पहला subsequent chief executive shall be appointed by directors, chief executive नहीं बाय डायरेक्टर्स।
election के चौदह दिनों में होगा।
और दूसरा within 14 days of election of director, शाबाश। तो टोटल इसमें कितनी गलतियां उसने, तीन। पहली गलती क्या, फर्स्ट चीफ एग्जीक्यूटिव का टेन्योर वो फर्स्ट एजीएम तक होता है। दूसरे कि सब्सिक्वेंट चीफ अपॉइंट कौन करेगा, डायरेक्ट शेयर होल्डर असल में डायरेक्टर हैं। और तीसरा जो उसकी टाइम, टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट वो क्या होगा, within 14 days of election of directors. Clear जी, इसमें कोई प्रॉब्लम? आगे चलते। 13. In the first meeting of board of directors of Messrs Lee Sugar Limited, Mr. G proposed the name of Mr. D for appointment as chief executive of company. Mister G ने कहा मिस्टर डी को चीफ एग्जीक्यूटिव बना दो। मिस्टर डी चीफ एग्जीक्यूटिव बनने जा रहा है। मिस्टर डी चीफ एग्जीक्यूटिव किस कंपनी का? ली शुगर लिमिटेड का। ली का नहीं, ली शुगर लिमिटेड का। किसका? ली शुगर लिमिटेड का। शुगर क्या नाम में वो बिजनेस आना चाहिए?
आ रहा है, पह-, पहले रिक्वायर्ड नहीं था, अब रिक्वायर्ड है, ठीक है। Mister A oppose the proposal saying that Mr. D is already a chief executive in Messrs He Sugar Private Limited and therefore cannot be appointed here as such. Comment on the statement of Mr. A in the light of provisions.
Sir इसकी स्टेटमेंट ठीक है, क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव का कम्पीटिंग बिजनेस में नहीं होना चाहिए, नहीं हो सकता
इस स्टेटमेंट कंपीटिंग बिजनेस में एंगेज नहीं हो सकता, और लेकिन ये तो प्राइवेट कंपनी है।
सर। नहीं, लिस्टेड कंपनी के चक्कर में तो दूसरे मामले में नहीं हो सकता। जो ऐसी कंपनी जो, अ, ऐसे बिजनेस में जो कम्पीट कर रहा है बिजनेस कैरी किया कंपनी
एक मिनट, एक मिनट, ये जो रिस्ट्रिक्शन थी ना कि चीफ एग्जीक्यूटिव कंपीटिंग बिजनेस में एंगेज नहीं हो सकता, ये पब्लिक कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव के लिए है। तो मैं ये कह रहा हूँ ये तो प्राइवेट कंपनी।
पॉइंट पब्लिक का हो रहा है,
अच्छा अच्छा अच्छा, आ, हमने ये क्वेश्चन ली शुगर लिमिटेड के हिसाब से करना है कि ही शुगर, हाँ इसे डिपेंड करता है आंसर। अगर ली शुगर के पर तो वो चूँकि पब्लिक कंपनी है, हम चीफ एग्जीक्यूटिव को कहेंगे खबरदार किसी कंपीटिंग बिजनेस की तरफ गए। लेकिन अगर हम प्राइवेट कंपनी में बैठे होते तो हमारा चीफ एग्जीक्यूटिव, तो इस प्राइवेट कंपनी को कोई टेंशन नहीं होती, टेंशन होती तो उस पब्लिक कंपनी को होती। तो यहाँ पे चूँकि हम क्वेश्चन कर रहे हैं ली शुगर लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि एक पब्लिक कंपनी है, तो हम कहेंगे ये जो एतराज़ है ये वैलिड है, वो कंपीटिंग बिजनेस है, कंपीटिंग बिजनेस में ऑलरेडी चीफ एग्जीक्यूटिव है, इस वजह से अपॉइंट नहीं हो सकता। इसको क्या करना पड़ेगा, एक तो डिस्क्लोज करना पड़ेगा। अगर अपॉइंट होना चाहता है ये, अब मिस्टर जी ने कहा सर मेरी बचपन की ख्वाहिश थी कि मैं मैसर्स ली शुगर लिमिटेड में चीफ एग्जीक्यूटिव बनूं, इसके लिए मैं हर कुर्बानी देने को तैयार हूं। तो बताइए क्या कोई सूरत निकलती है कि वो ली शुगर, क्या सूरत निकलती है? पहले एट टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट बता दे कि मैं इन कमेटी में, और डिस्क्लोज करने का ये मतलब नहीं है इजाज़त मिल गई, और प्राइवेट कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव शिप से रिजाइन कर दे, फिर वो बन सकता है चीफ एग्जीक्यूटिव, वरना नहीं। कुछ कुछ समझ आए इसमें कोई problem? Next 16. On 24th February 2006, Mr. Hassan was appointed by Board of Directors of XYZ Limited, a listed company, as the company's chief executive for a period of 2 years. 2 years के लिए तो अपॉइंटमेंट हो ही नहीं सकती।
सर कोई छोटा पीरियड ऐड भी किया जा सकता है।
अच्छा, चीफ एग्जीक्यूटिव की हो सकती है वह 3 इयर्स और शॉर्टर पीरियड, डायरेक्टर की नहीं हो सकती। डायरेक्टर की अपॉइंटमेंट 3 साल के लिए होती है। वो कौन सा केस है जिसमें डायरेक्टर्स की अपॉइंटमेंट 3 साल से शॉर्टर पीरियड पे हो सकती है?
डिस्क्वालीफाई नोट नहीं कि सवाल नहीं। जब डायरेक्टर की अपॉइंटमेंट ही तीन साल से कम पीरियड के लिए, कैजुअल वैकेंसी ना, कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, ठीक है, ये याद है आपको? Not having share capital के हैविंग शेयर कैपिटल, इसमें याद है आपको डायरेक्टर का टेन्योर, वो अगर कहे चाहे तो अपने आर्टिकल्स में, वरना नॉर्मली डायरेक्टर्स का पीरियड तीन साल होता है। नॉर्मली डायरेक्टर्स का पीरियड तीन साल। हाँ, चीफ एग्जीक्यूटिव में थ्री ईयर और शॉर्टर पीरियड कर सकते,
पीरियड वाली प्रोविजन है यस सर।
लेकिन इंसान को अपने एग्रीमेंट का, अपने वादे का पाबंद रहना चाहिए। इसलिए अगर चीफ एग्जीक्यूटिव को तीन साल के लिए अपॉइंट कर दिया तो तीन साल से पहले उसको रिमूव नहीं कर सकते। कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। हमारा अपने वादे पे कायम रहना इस केस में इतना ज़रूरी नहीं जितना चीफ एग्जीक्यूटिव का अपनी स्टैट्यूटरी ड्यूटीज़ पूरी करना ज़रूरी है। अगर वो अपनी ड्यूटीज़ पूरी ना कर रहा हो तो हाँ, हम अपने वादे पूरे ना, शाबाश हैं।
हम अपने वादे पूरे नहीं करेंगे।
चोर जंग लड़ते हुए उसके ऊपर कोई कानून अप्लाई नहीं होता, और पुलिस वाले हैं उनके ऊपर जंग लड़ते कानून अप्लाई होना चाहिए तो होना चाहिए, कानून कहता है तो होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हमारा लॉ क्या कहता है कि अगर ची-, अगर हमने डायरेक्टर्स ने वादा कर लिया है तेरे को तीन साल के लिए चीफ एग्जीक्यूटिव बनाते हैं, और फिर अगर वो कोई दो नंबर काम करे तो उसको उसी वक्त उड़ा के
फेंक दो
फेंक दो कंपनी से बाहर। दे, ये बात पढ़ी है कि नहीं? रिमूवल, चीफ एग्जीक्यूटिव को अर्लियर रिमूव किया जा सकता है, पढ़ी है कि नहीं पढ़ी?
पढ़िए sir.
Irrespective of agreement removal कौन कर सकता है?
स्पेशल रेजोल्यूशन मेंबर मेंबर की स्पेशल
मेंबर की स्पेशल रेजोल्यूशन और डायरेक्टर के थ्री फोर्थ मेजोरिटी। कह रहे हैं अच्छा चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंट कर दिया दो साल के लिए। Thereafter the stock exchange boom occurred and Mister Hasan है आज है, अच्छा okay okay.
sir Mrs Hasan
The stock exchange boom occurred and Hasan Limited also set up a brokerage company. ए, अब नहीं बोले, अब नहीं दर्द हुआ आपको कोई है? अब हसन लिमिटेड अभी तो बोला है, हसन लिमिटेड भी तो नहीं लिखा हुआ, तो बताना क्या चाह रहा था कि हसन में, मिस्टर हसन में, मिसेस हसन में और हसन लिमिटेड में फर्क है। मिसेस हसन फिर also set a brokerage company. This action on part of Mrs. Hassan infuriated the board of directors of XSL. Board of director गुस्से में आ गए।
फिर and they pass a resolution by three fourth majority removing Mister Hasan from the office of chief executive. उन्होंने मिस्टर हसन को चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिस से निकाल दिया, हालांकि निकालना नहीं चाहिए था, नहीं निकालना चाहिए था, वो पहले डिस्क्वालीफाई हो गया। क्या जिस वक्त स्पाउस ब्रोकर बने, लिस्टेड कंपनी है, उसी वक्त डिस्क्वालीफाई नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया, लेकिन खुद उन्होंने काम पक्का कर दिया, खुद भी रिमूव, वो भी ठीक है। हम देखते हैं रिक्वायरमेंट में क्या पूछता है। Mister Hasan has threatened to take XSL Limited to court for removing him from office before the expiration of his 2 year period. वो कहता है एग्रीमेंट हुआ था, उससे पहले आप मुझे निकाल रहे हैं, मैं कोर्ट में ले जाऊंगा आपको।
No sir.
Explain to Mister Hasan whether the board's act of removing of him is valid or not.
Not
Valid है, वैलिड है, क्योंकि बोर्ड चाहे उसका बेसिकली फोकस जो है ना, जिसके ऊपर वो हमसे कमेंट करवाना चाह रहा है, वो ये कि क्या उसे उसके एग्री टेन्योर से पहले रिमूव किया जा सकता है कि नहीं।
यस सर, किया जा सकता।
ठीक है, रिमूव किया जा सकता है कि नहीं। वो ये नहीं पूछा कि चीफ एग्जीक्यूटिव कब रिमूव हुआ, क्या जब ब्रोकर बनी उसकी स्पाउस तब या जब बोर्ड रेजोल्यूशन पास हुई तब, ये नहीं पूछ रहा। पूछ क्या रहा है, क्या उसके टेन्योर से पहले उसे रिमूव किया जा सकता है? हम कहेंगे यस, और फिर वो लाइन छाप देंगे, irrespective of anything contained in articles or agreement, a chief executive can be removed before expiry of his term by 3/4 majority of directors. तो यहाँ पे इसकी रिमूवल वैलिड है। क्लियर जी? चलिए, ये थे हमारे पास्ट पेपर्स के क्वेश्चंस। चैप्टर 4, अब चैप्टर 5 के रिवीजन क्वेश्चन आपको दे दिए, मिल गए ना आपको, वैसे ना आज कर लीजिएगा, और हो सके तो चैप्टर 4 के भी कर लीजिएगा। कल छुट्टी है ना? हाँ कल छुट्टी है, संडे
हमारी लाइफ में तो कोई संडे नहीं आता।
जी।
हमारी लाइफ में तो कोई संडे नहीं आता।
ओके ओके, कोई बात नहीं, कोई बात, सवाल कर। अच्छा, अब कंसेप्ट है हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, लेकिन कल हमने कुछ कंसेप्ट्स पढ़े थे, लेकिन मैं चाह रहा हूँ उन कंसेप्ट्स की आज फिर से हमारी क्विक रिवीजन हो जाए ताकि एक सीक्वेंस के साथ कंप्लीट लर्निंग ऑब्जेक्टिव हम कवर कर लें। सबसे पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट, मुझे बताइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं? स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन या बैलेंस शीट कह ले, okay. Statement of comprehensive income या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कह ले, okay. Cash flow statement, statement of change equity, notes to the accounts, कंपैरेटिव, यही सुनना था, शाबाश। और any other information which SECP may prescribe. बेहतरीन, हमें पता चल गया फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या है। क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में फ़र्क पता है हमें? क्योंकि बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमारा और कंसेप्ट है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट और कंसेप्ट। बुक्स ऑफ अकाउंट जो डे टू डे ट्रांजैक्शन जो है मेरे रिकॉर्ड होती हैं। अच्छा, ज़रा चलते चलते बुक्स ऑफ अकाउंट्स भी बता दीजिए, कौन कौन सा बुक्स मेंटेन करना रिक्वायर्ड है by companies act. All sums of money received are paid along with particulars, sale record of sales and purchase, assets and liability, और if manufacturing, processing, mining, production company तो फिर कॉस्ट अकाउंटिंग रिकॉर्ड, वरना नहीं। तो ये हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स थे, लेकिन अब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़ रहे हैं, सिर्फ रिवीजन पर्पस के लिए आपसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स की एग्जांपल पूछी। इसके बाद आगे चलते हैं। फाइनेंशियल ईयर, कैलेंडर और फाइनेंशियल ईयर में क्या फ़र्क है? कैलेंडर ईयर हमेशा स्टार्ट होगा 1 जनवरी से और एंड होगा, और फाइनेंशियल ईयर वो कंपनी टू कंपनी वेरी करता है, ठीक है। डिफरेंट कंपनीज का फाइनेंशियल ईयर एंड डिफरेंट होता है। अच्छा, लेकिन होता ये भी नॉर्मली 12 मंथ का है। कैलेंडर ईयर तो ऑलवेज 12 मंथ का होगा ना, फाइनेंशियल ईयर नॉर्मली 12 मंथ्स का होता है। क्या कभी कम ज़्यादा हो सकता है? यस, इनकॉर्पोरेशन के वक्त हो सकता है, और ट्रांजिशन ऑफ द ईयर, आपने टैक्स में पहले पढ़ा होगा कंसेप्ट को चेंज हो सकता है। बहरहाल अगर तो फाइनेंशियल ईयर 12 मंथ से कम का है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर ज़्यादा का है रजिस्ट्रार से स्पेशल परमिशन चाहिए। फाइनेंशियल ईयर का कंसेप्ट क्लियर हो गया। चलिए अब आगे चलते हैं। अब अच्छा, अब देखिए दो तीन कंसेप्ट्स हैं। पहला कंसेप्ट, जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फिर की कितनी टाइप्स हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की कितने, एक है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एक है क्वार्टरली। फिर क्वार्टरली की आगे टाइप्स है first quarter, second quarter, third quarter. Quarterly को फिलहाल हम साइड पे कर रहे हैं, पहले एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डिस्कशन करते हैं। आप अगर अपने लर्निंग ऑब्जेक्टिव को भी देखें ना तो उसमें देखेगा इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव का जो लास्ट पेज है ना, क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डिस्कशन सारी वहाँ पे हुई है। आप देखिए ज़रा क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट की हेडिंग अगर आपको इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव के एंड में नजर आती है तो उसको टिक कर लें। तो क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डिस्कशन एंड में होगी, पहले किसकी होगी? एनुअल फाइनेंशियल स्टेट। तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अब हम डिस्कस करते हैं। अब हम जितनी भी डिस्कशन करेंगे वो सारी किसकी होगी? एनुअल फाइनेंशियल। क्वेश्चन के अंदर अगर सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का वर्ड यूज करें तो उसका मतलब एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आपने क्वार्टरली के कंसेप्ट की तरफ तब जाना है जब क्लियरली उसने क्वार्टरली का लफ्ज लिखा होगा, ठीक है। तो एग्जाम में रिक्वायरमेंट पढ़ते हुए ध्यान से आपने पढ़ लेना वो क्वार्टरली का वर्ड यूज कर रहा है कि एनुअल का वर्ड। हालांकि कुछ कंसेप्ट सेम है लेकिन कुछ कंसेप्ट डिफरेंट भी हैं।
तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं। अब हमारा पहला कंसेप्ट एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का पीरियड क्या होगा? पीरियड। अच्छा, जै-, जैसे एक कंसेप्ट होता था ना कि चीफ एग्जीक्यूटिव का टेन्योर क्या होगा और एक होता था उसकी अपॉइंटमेंट कब होगी, दोनों में टाइम आता था, एक में ईयर्स थे एक में डेज, लेकिन दोनों कंसेप्ट डिफरेंट है। चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंटमेंट होगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के इलेक्शन के 14 डेज के अंदर अंदर, लेकिन उसका टेन्योर होगा 3 इयर्स are, दोनों कंसेप्ट डिफरेंट है ना। उसी तरह फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में भी दो कंसेप्ट है, एक है इसका पीरियड कवर्ड क्या होगा और एक है इसे प्रेजेंट कब किया जाएगा,
Yes sir.
इसे शेयर होल्डर्स को प्रेजेंट कब किया जाएगा, सेंड कब किया जाएगा। सेंड किया, प्रेजेंट किया, ये अलग कंसेप्ट है, पीरियड कवर्ड बाय फाइनेंशियल अलग कंसेप्ट। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात कर रहा हूं, जब मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोल रहा हूं तो उससे मुराद क्या है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का पीरियड कवर्ड क्या होगा। It depends कि फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कि सब्सीक्वेंट। अगर फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है from date of incorporation till closure of financial year, subsequent financial year है from date of preceding close financial year till the end of next financial year. Clear हो गया? यानी अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो इसका मतलब है नॉर्मली, अ, एक साल हुआ करेगा, लेकिन जो फर्स्ट ईयर है इसमें वो जि-, जब से कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है उतने महीने होंगे।
Yes.
क्लियर जी? अच्छा, ये है पीरियड कवर्ड का कंसेप्ट। अब क्या कंसेप्ट आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, व्हेन टू प्रेजेंट। देखिए कंसेप्ट से ज़्यादा ना, डिटेल से ज़्यादा पहले मेन हेडिंग को डिफरेंशिएट करना अहम है। इसमें हम पीरियड कवर्ड में क्या सीखा, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखा है ना, for the period ended income statement ABC for the period, वो है पीरियड कवर्ड, जो कि normally for the year ended ही होता है, आपने ईयर एंडेड ही किया होगा, ठीक है।
Yes sir.
तो वो है पीरियड कवर्ड। और अब हम क्या कहें, प्रेजेंट कब किया जाएगा। अब देखिए असल में होता क्या है, साल कंप्लीट हुआ, उसके बाद सीईओ, सीएफओ और डायरेक्टर्स ये सब मिलके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करना शुरू करते हैं। प्रैक्टिस में याद रखें, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर होती हैं साल ख़त्म होने के बाद। अगर ये एंड 31 दिसंबर है ना, तो 31 दिसंबर को ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर नहीं हो जाती। इसकी एक छोटी सी एग्जांपल आपको देता हूँ। बिजली का बिल तो आना ही 2-3 हफ्तों के बाद है, दिसंबर के महीने का बिजली का बिल तो कोई पंद्रह बीस जनवरी के करीब आता है, तो खुद बताएं उस बिल के बगैर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कंप्लीट या सही होंगी? नहीं, तो हमें बिल की अमाउंट पता होनी चाहिए। तो ये एक छोटी सी एग्जांपल इस बात का सबूत है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ईयर एंड वाले दिन ही प्रिपेयर नहीं हो जाती, इसके बाद कुछ टाइम लगता है, कुछ पंद्रह बीस दिन ये लोग ले लेते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह, फिर इसके बाद आता है ऑडिटर ने इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करना है। अच्छा मुझे बताइए, आपके ख्याल में ये जो ऑडिटर होता है ये एक एक्सपर्ट या इंडिपेंडेंट पर्सन होता है जो आके चेक करता है मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही बनाई है कि नहीं, ताकि शेयर होल्डर तक बायस इंफॉर्मेशन ना पहुंचे, न्यूट्रल और करेक्ट इंफॉर्मेशन पहुंचे। क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सीएफओ बहरहाल है तो शेयर होल्डर्स के एम्प्लॉयज़ एक तरह से, तो वो हो सकता है अपना परफॉर्मेंस का बेहतर व्यू प्रेजेंट करने की कोशिश करें। आपके ख्याल में क्या ऑडिट होना एक वैल्यू एडेड एक्टिविटी है कि बस टाइम डिलेइंग एक्टिविटी है? वैल्यू एडेड एक्टिविटी है, बिल्कुल ठीक है। इसके लिए अब उस ऑडिटर को भी कुछ टाइम चाहिए होता है। इसीलिए याद रखें, ज़रा गौर से सुनिएगा, दो अल्फाज, पीरियड कवर्ड मैंने कहा अलहदा कंसेप्ट है, प्रेजेंट करना अलहदा कंसेप्ट है। अच्छा, प्रेजेंट करने में और सेंड करने में फ़र्क है। अब ज़रा गौर से सुनिएगा, ये अल्फाज में इसलिए ताकि कंसेप्ट मिक्स ना हो, आप अगर हो सके तो लिखते जाएं। मैंने पहले बताया पीरियड कवर्ड में और प्रेजेंट करने में फ़र्क है, ठीक है। पीरियड कवर्ड वो साल कितने पीरियड कितने महीनों के बनाना है। प्रेजेंट का मतलब क्या, जैसे ये देखिए, ये ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने इसका सोल्यूशन ये मौजूद है क्लास में। अगर क्लास में मैं आपके सामने कोई नोट्स शेयर करूं, ऐसे नोट्स बांट रहा हूं, ये रख रहा हूं, ये, ये, ये असाइनमेंट है आपकी, फॉर एग्जांपल ये असाइनमेंट, ये मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ, sir presented to you, presented to you, presented, ये है प्रेजेंट करना। लेकिन शाम को अगर बैठ के मैं आपको ईमेल कर दूं, व्हाट्सएप में सेंड कर, वो क्या होगा? उसके लिए ला लफ्ज़ प्रेजेंट नहीं बोलता, सेंड, क्योंकि प्रेजेंट करने के लिए प्रेजेंट होना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप प्रेजेंट ही नहीं, वो होता है सेंड। अच्छा एक और सुन लें, सेंड में और फाइल करने में भी फ़र्क है। अगर हाँ, अगर मैं फ़र्ज़ कीजिए आपके साथ शेयर करनी है कोई इन्फॉर्मेशन, तो आप और मैं तो तकरीबन एक बराबर ही हैं, ठीक है, या मैं थोड़ा सा कह लें आपसे सीनियर हूँ, ठीक है, तो मैं वर्ड यूज़ करूँगा सेंड किया मैंने। लेकिन अगर आई कैप कहे आप जो कुछ पढ़ा रहे हैं आपने मुझे भी सबमिट करवाना है, तो उसके लिए वर्ड बोलूँगा मैं फाइल, वो फॉर्मल वर्ड लीगल। तो अथॉरिटीज़ को जब हमने कोई चीज़ सबमिट करवानी हो उसको उसके लिए वर्ड बेहतर है यूज़ करें फाइल।
उसको फाइल फाइल और जब
और अगर किसी शेयर होल्डर्स वगैरह को कोई चीज़ भिजवानी हो सेंड। रजिस्ट्रार और वैसे तो कोई बहुत ज़्यादा टेक्निकल फ़र्क नहीं है, आप सबके लिए न्यूट्रल वर्ड यूज़ कर सकते हैं, सबमिट, सबमिटेड का वर्ड सबके लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन लॉ का अगर आप देखें तो लॉ लफ्ज़ फाइल यूज़ करता है अथॉरिटीज़ के लिए और लफ्ज़ सेंड यूज़ करता है शेयर होल्डर्स के लिए। कंपनी ने जब कोई चीज़ नोटिस शेयर होल्डर को देना है ना तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं सेंड नोटिस, और जब कोई रजिस्ट्रार या कमीशन को देना होता है तो उसके लिए फाइल। और प्रेजेंट का वर्ड कब यूज़ किया जाता है? जब कोई चीज़ शेयर होल्डर के सामने एजीएम में रखी जाती है। एजीएम में अगर वही चीज़ एजीएम में शेयर होल्डर के सामने रखी जाए तो उसे वर्ड क्या यूज करेंगे? प्रेजेंट। अच्छा, अब देखिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का पीरियड कवर्ड क्या होगा? फर्स्ट ईयर है तो वो इनकॉर्पोरेशन से close of financial year, subsequent है तो पिछले साल से इस साल, यानी बारह महीने। यह है प्रेजेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जी ईयर एंड के फौरन बाद क्या प्रिपेयर हो जाती हैं? नहीं, ये दो तीन महीने लेती हैं, दो तीन महीने लेती हैं। अच्छा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेयर होल्डर्स को सेंड कब करनी है? सेंड कब करनी है? एजीएम के नोटिस के साथ। और एजीएम का नोटिस कब होता है ये आपको पता ही है, मीटिंग से इक्कीस दिन पहले। तो याद रखें फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेयर होल्डर को सेंड की जाती है along with notice of AGM और प्रेजेंट की जाती है एट एजीएम। एट एजीएम। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे फाइनेंशियल स्टेटमेंट सेंड कब करनी है, हम कहेंगे इसका आसान along with notice of AGM, लेकिन फिर एक्सप्लेन भी कर देना है कि 21 days before AGM, at least 21 days before AGM. और अगर पूछे प्रेजेंट कब करनी है तो आपने ये नहीं कहना बिफोर एजीएम, प्रेजेंट कब करना है एट एजीएम, और फिर बता भी देना है एजीएम कब होनी है। ये हालांकि पुराना कंसेप्ट है मीटिंग वाला, लेकिन बता देंगे एजीएम कब होनी है, first AGM, first fine.
First financial
अब सुनिए जरा, मैं इसको फॉर्मली कैसे बता रहा हूं। उसने एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा कि when financial statement shall be presented to members. अब मैं जवाब दे रहा हूं, first financial statement shall be presented to members in first AGM which shall be conducted within 16 months from date of incorporation. अब आगे, a subsequent financial statement shall be presented to members Members in subsequent AGM which shall be conducted once in each calendar within 120 days of close of financial year. ये बात समझ आ गई प्रेजेंट वाले, सेंड वाली बात भी समझ आ गई। सेंड कब करना है? सेंड कब करना है? 21 डेज पहले। प्रेजेंट कब करना है? At AGM. Send, present, period covered, ये लिख ले इधर, मुझे, मुझे नहीं लग रहा आपने लिखा होगा।
जी जी।
Send versus present versus period covered, इन सब में फर्क आपको बताना चाहिए। अब एक और लफ्ज ऐड होने वाला, कौन सा? फाइल। क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रेगुलेटरी अथॉरिटीज को फाइल करनी है?
जी।
यस करनी है। अगर अनलिस्टेड है तो सिर्फ रजिस्ट्रार को, और लिस्टेड है तो registrar plus commission plus stock exchange.
S C C नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी।
Commission बोले तो एसईसीपी। तो बताइए फिर से कि अब, अब मैं कौन सा कंसेप्ट बता रहा हूं? फाइल वाला। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल कब की जाएंगी?
After
हाँ, आफ्टर। किस किस को की जाएगी पहले ये बताएं। Registrar, SECP, stock exchange. कब फाइल की जाए? As soon as they are sent to member, immediately. भाई जिस दिन मेंबर को सेंड कर रहे हो उसी दिन इन तीनों को भी फाइल कर दो। सेम मेंबर्स को भी सेंड हो गई, रजिस्ट्रार को भी सेंड हो गई। ठीक है जी। अच्छा, नोटिस ऑफ एजीएम में हमने पढ़ा था, ये भाई है बैग में कुछ कैश वैश दिखेगा। क्या नोटिस ऑफ एजीएम में हमने पढ़ा था कि कुछ चीज़ें उसमें इंफॉर्मेशन इंक्लूड होती है और कुछ साथ अटैच होती हैं। उसमें फिर एक हमने कंसर्न पढ़ा था अगर स्पेशल बिजनेस हो तो क्या-क्या इंफॉर्मेशन होगी, हैं वो नहीं पूछ, वो चार चीज़ें थी, वो उम्मीद करता हूँ आपको याद होगी, वो नहीं पूछ रहा स्पेशल बिजनेस की। लेकिन अगर एजीएम हो तो उसके साथ क्या-क्या चीज़ें अटैच होंगी नोटिस ऑफ एजीएम के साथ? Audited financial statement, auditors report, directors report,
Director report, director report और director interest in the transaction.
और अगर चेयरमैन रिव्यू रिपोर्ट एक होती है, chairman review report director board of director chairman की तरफ से, वो भी अगर है तो वो भी डायरेक्टर। तो इसका मतलब है जो नोटिस सेंड किया जाएगा मेंबर्स को एजीएम या फाइल किया जाएगा, उसमें सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं होंगी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ साथ audit report, directors report, chairman review report है। क्लियर जी? अब जरा देखते हैं हम उसमें क्या, ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट करवाना जरूरी है? किन का ऑडिट करवाना जरूरी है? अच्छा, उसने ये नहीं बताया किन का ऑडिट जरूर, उसने बताया किन का नहीं करवाना, बाकी सबका करवाना है। Private company having paid up capital up to 1 million, private company having paid up capital up to 1 million, इसका ऑडिट करवाना रिक्वायर्ड नहीं है, बाकी सबका ऑडिट करवाना रिक्वायर्ड है। लेकिन इन कंपनीज ने अगर ऑडिट नहीं करवाना तो फिर क्या करना है? एफिडेविट रजिस्ट्रार को जमा करवाना है। उसमें क्या लिखेंगे? एफिडेविट किस चीज का? कि directors have approved the financial statement. कि सर ऑडिटर ने नहीं, ऑडिटर की नजरों से नहीं गुजरी, लेकिन डायरेक्टर की नजरों से गुजर गई हैं। ठीक है जी, ये तो हो गया ऑडिट का कंसेप्ट। और जो बाकी के हमने उन्होंने ऑडिट करवाना है, ऑडिट करवाना है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ फिर जिस जिसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट जाएगी उस उसको ऑडिट रिपोर्ट भी जाएगी। ऑडिट वाला कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। Period covered by financial statements क्या होगा? फर्स्ट है तो from incorporation till close of financial year, second है तो प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, ये भाई रोज प्रोसीडिंग लिख देते, preceding financial year till close of current financial year, जो भी कंपनी ने अडॉप्ट किया है, यानी वो कभी मार्च एंड होगा, कभी जून एंड, कभी दिसंबर। सब्सीक्वेंट का पीरियड 12 महीने से एक्सीड नहीं होना चाहिए, अगर होता है तो रजिस्ट्रार की अप्रूवल लेनी पड़ेगी। क्लियर जी? अच्छा, ये है पीरियड कवर्ड, और ये क्या है? When to present. अगर तो आपको मीटिंग वाला कंसेप्ट बेहतरीन है ना, तो when to present में सिर्फ इतना लिख दे इन एजीएम, खत्म, आगे एजीएम वाला कंसेप्ट रिपीट कर देना। लेकिन अगर एजीएम वाला कंसेप्ट आपको याद नहीं है फिर एक्सप्लेन मैं कर देता हूँ। याद है कि नहीं? याद है तो बताइए कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं कब प्रेजेंट की जाएंगी? फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है तो
सोलह मंथ में इनकॉर्पोरेशन से।
तो फर्स्ट एजीएम में which shall be conducted within 16 months from date of incorporation. कौन सा स्टूडेंट मुझे इस ये कंप्लीट कंसेप्ट बताएगा कि when to present financial statement?
Sir जो फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये प्रेजेंट होगी 16 मंथ में date of incorporation से।
First financial statement present होगी विद इन फर्स्ट एजीएम में, जो कि कंडक्ट होगी within 16 months from the date ऑफ इनकॉर्पोरेशन।
और सब सबसीक्वेंट जो सबसीक्वेंट जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये प्रेजेंट होगी फ्रॉम प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर से।
और जो सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये सब्सिक्वेंट एजीएम में प्रेजेंट होगी, जो कि कंडक्ट होगी
प्रोसीडिंग प्रोसीडिंग से लेकर या क्लोज ऑफ फाइनेंशियल ईयर जो अडॉप्ट किया कंपनी ने।
जो, जो कि once in each calendar year within 120 days of close of financial year.
one एक सौ बीस दिन end of year.
अच्छा, इसको गलत बताने की वजह से इनाम जेब में नहीं डाला, ज़्यादा भी नहीं, कम बताने की वजह से। जब कभी कोई टाइम गलती की इन्होंने, once in each calendar year नहीं बताया, ये तो गलती की, वन एक्सटेंशन वाली बात नहीं बताई। कई दफ़ा लॉ में बता चुका हूँ, incomplete concept is incorrect concept. Law में जहाँ कहीं वो एक्सेप्शन वगैरह की बात करता है, आपको भी करनी चाहिए जी। तो क्लियर हो गई ये बात कि कब प्रेजेंट होगी? When is equal to AGM में। जिसको एजीएम का कंसेप्ट याद है ये सारा उसके लिए कॉपी पेस्ट है, डुप्लीकेशन है। जिसको नहीं याद उसके लिए दोहरा दिया हमने। क्लियर? आगे चलते हैं। ऑथेंटिकेशन, कौन ऑथेंटिकेट करेगा?
Sir board of directors
approve करेगा बोर्ड। साइन कौन करेगा? सा-, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अगर आप किसी कंपनी की प्रैक्टिस में डाउनलोड फाइनेंशियल देखें ना, हर सफ़े के ऊपर साइन होते हैं तीन लोगों के, हर सफ़े के ऊपर फाइनेंस साइन तीन लोगों के, चीफ एग्जीक्यूटिव, सारे डायरेक्टर्स के नहीं होते, हालांकि board of approval board of director की तरफ से होती है, लेकिन साइन कौन करता है? एक चीफ एग्जीक्यूटिव, एक डायरेक्टर, अगर लिस्टेड कंपनी है तो सीएफओ, और अगर डायरेक्टर पाकिस्तान में नहीं है तो चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान में नहीं है तो एटलीस्ट दो डायरेक्टर, और सिंगल मेंबर कंपनी है, ये चीज, ये चीज वन डायरेक्टर। ठीक है जी, सिंगल मेंबर कंपनी वाली बात भी कर ली और chief executive not in Pakistan वाली बात भी कर ली। क्लियर? अब आगे चलते हैं। फाइलिंग, अच्छा फाइलिंग के लफ्ज से अलर्ट हो जाएं, क्योंकि अब ये फाइलिंग किसको होने जा रही है?
रेगुलेटरी नॉर्मली फाइलिंग का वर्ड किसके लिए यूज होता है? रेगुलेटरी अथॉरिटीज के लिए। लेकिन रिवीजन करते हुए हम इसमें शेयर होल्डर, क्योंकि जैसे रेगुलेटरी अथॉरिटीज को फाइल करना है साथ शेयर होल्डर को भी सेंड करना, भाई दोनों को इकट्ठे करना ना। फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेयर होल्डर को सेंड की जाती है एजीएम से 21 दिन पहले, और फिर एक कॉपी रजिस्टर्ड ऑफिस में भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की रखी जाती है ताकि कोई भी आके कॉपी मांगे उसे कॉपी दे दी जाए। अच्छा, फाइलिंग का कंसेप्ट है, इसमें शेयर होल्डर की बात क्यों की? क्योंकि जैसे ही शेयर होल्डर को सेंड करेंगे फौरी सेम डे, यानी मीटिंग से 21 दिन पहले एटलीस्ट फाइल भी कर देंगे। अच्छा, फाइल बिफोर एजीएम भी होती है, आफ्टर एजीएम भी। बिफोर एजीएम ज्यादा अहम है, बिफोर एजीएम ज्यादा अहम। बिफोर एजीएम किस किस को फाइल करना, आफ्टर एजीएम सिर्फ एक बंदे को फाइल करना। बिफोर एजीएम किस किस को फाइल करना है? शेयर होल्डर तो वो तो नॉर्मल रूल हो गया ना। SECP 3 copy by post या एक और एक कॉपी इलेक्ट्रॉनिकली। किस किस को सेंड करनी है? रजिस्ट्रार स्टॉक एक्सचेंज, सिर्फ हार्ड फॉर्म में या सॉफ्ट फॉर्म में भी electronically. Hard form soft form समझते हैं ना? हाँ, पीडीएफ है, बुक का PDF version, if anyone has please send. वो होता है, वो होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉपी। और जो वहीद वाले को वो बाय पोस्ट भेजता है वो हार्ड कॉपी है। तो मुझे बताइए, कंपनी ने ये एसईसीपी रजिस्ट्रार और स्टॉक एक्सचेंज को ये हार्ड फॉर्म में पोस्ट करनी है कि सॉफ्ट फॉर्म में इलेक्ट्रॉनिकली ईमेल भेजनी है? दोनों। तीन तीन कॉपीज एसईसीपी रजिस्ट्रार, और ये रखना हर एक को तीन तीन कॉपीज। इसका ये मतलब नहीं एक कॉपी इसको एक उसको एक, तीन हो गई, नहीं नहीं, तीन कॉपी एसईसीपी, तीन रजिस्ट्रार, तीन स्टॉक एक्सचेंज, एक इलेक्ट्रॉनिक, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिकली कॉपी पेस्ट करके दस हजार कॉपीज बना लें, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकली एक ही कॉपी है काफी, लेकिन जो, जो फिजिकल फॉर्म में है वो तीन कॉपीज, ठीक है। और कंपनी ने अपनी वेबसाइट पे भी अपलोड करनी है, कंपनी ने अपनी वेबसाइट पे भी अपलोड करनी। अच्छा, ये नोटिस भी याद रखें, नोटिस पहले फिजिकली जाया करता था मेंबर्स को, अब नोटिस भी इलेक्ट्रॉनिकली जा सकता है। बहरहाल वेबसाइट पे क्यों अपलोड कर रहे हैं?
ताकि सारे पब्लिक अवाम अवाम के लिए, ताकि अगर कोई बच्चा सीए कर रहा है, उसने किसी कंपनी के डिस्क्लोजर्स पढ़ने हैं, किसी कंपनी की कंपनी लॉ में डायरेक्टर्स रिपोर्ट पढ़नी है, तो वो डाउनलोड करे, प्रॉक्सी फॉर्म पढ़ना है, डाउनलोड करे कि उसमें राइट्स ऑफ मेंबर और राइट्स ऑफ प्रॉक्सी लिखे हुए हैं कि नहीं, तो वो भी पढ़ सकता है आम आवाम के लिए। यानी जैसे ही डिस्पैच किया जाएगा मेंबर्स को, फौरी तौर पे फाइल करनी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसको? स्टार को, एसईसीपी को, स्टॉक एक्सचेंज। कितनी कॉपीज? पूरा कंसेप्ट बोल मेरा मेरे प्यारे भाई, पूरा कंसेप्ट इरशाद फरमाइए। अब बोलना मेरा। एक कॉपी इलेक्ट्रॉनिकली और तीन तीन फिजिकल फॉर्म में, ठीक है जी। अच्छा, ये है एजीएम से पहले, अब एजीएम के बाद एजीएम, और ये है लिस्टेड कंपनी के लिए। देखिए एजीएम से पहले उसने लिस्टेड कंपनी लिखा है, एजीएम से पहले लिखा है लिस्टेड कंपनी के लिए सिर्फ, ये बाद में लिखा हुआ है कि पहले लिखा हुआ है? पहले लिखा है, बाद में लिखा है? पहले लिखा। ये बाद वाला कौन है? ये कोई रजिस्ट्रार का एजेंट लगता है कोई। अच्छा चले कोई बात नहीं, बाद में भी एक, लेकिन ये जो बाद में कॉपी है, ये जिस कंपनी, प्राइवेट कंपनी जिसका पेड अप कैपिटल वन मिलियन से कम है उसके लिए ज़रूरी नहीं है। एजीएम के बाद भी कॉपी भेजनी है किसको? रजिस्ट्रार को। है अजीब बात कि जब रजिस्ट्रार को एजीएम से पहले कॉपी भेज दी तो बाद में क्यों भेज रहे हैं? एजीएम से पहले भी तो कॉपी भेजे, बाद में भी भेज रहे हैं किसको? रजिस्ट्रार को। लेकिन कब? अगर अनलिस्टेड है तो पंद्रह दिन में, लिस्टेड है तो तीस दिन में। किस लिए? पहली रीजन कि बिफोर एजीएम वाला कंसेप्ट किसके लिए है? लिस्टेड किधर लिखा हुआ है? अंडरलाइन जी, after AGM, before AGM filing, before AGM listed company only, उसको अंडरलाइन करें, इसलिए कि ये सिर्फ लिस्टेड कंपनी के लिए है, बाकियों के लिए नहीं है। तो जाहिर है बाकी वाली कंपनी ने भी तो फाइल करनी है कि नहीं करनी, इसीलिए आफ्टर एजीएम वाला रूल भी आया। लिस्टेड कंपनी ने इसका मतलब है पहले भी फाइल करनी है बाद में भी, और अनलिस्टेड ने सिर्फ बाद में। और जो छोटी सी प्राइवेट कंपनी है उसने ना पहले ना बाद में। छोटी सी प्राइवेट कंपनी किधर है? ये प्राइवेट कंपनी छोटी सी, प्राइवेट कंपनी छोटी सी, क्या है वन है टेन है जो भी है भाई, कभी कभी जीरो आगे पीछे हो जाए, प्रोसीडिंग प्रीसीडिंग में भी है, ठीक है, जो भी लिखा हुआ है, टेन मिलियन लिखा है, वन मिलियन, टेन मिलियन।
छोटी टेन मिलियन एक करोड़ छोटी कंपनी है, रिक्वायर्ड नहीं है। हाँ, यानी लिस्टेड कंपनी ने पहले भी फाइल करनी है, बाद में भी, अनलिस्टेड ने सिर्फ बाद में, और प्राइवेट कंपनी जो छोटी सी है ना पहले ना बाद में, ठीक है। और लिस्टेड कंपनी ने तीस दिन के अंदर, अनलिस्टेड ने पंद्रह दिन एजीएम के बाद। तो अब आपको पता चल गया, अगर एक प्राइवेट कंपनी है, पेड अप कैपिटल पंद्रह मिलियन है, फाइलिंग रिक्वायरमेंट बताएं। Private company paid up capital पंद्रह मिलियन, फाइलिंग रिक्वायरमेंट बताएं। बिफोर एजीएम करनी है फाइलिंग, आफ्टर एजीएम करनी, किसको, कितने दिनों में? पंद्रह दिनों में, पंद्रह दिनों में। बस लेक्चर भी हो गया। ये क्या, ये क्या लिखा हुआ है? हाँ, अगर एजीएम में, एजीएम का एक बिजनेस होता है ना, अडॉप्ट फाइनेंशियल में अडॉप्टेड, अगर एजीएम फॉर एग्जांपल एडजॉर्न हो जाए या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अडॉप्ट ना किया जाए, अडॉप्ट ना किया गया या एजीएम एडजॉर्न हो गया, क्या फिर भी रजिस्ट्रार को फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजनी है कि नहीं भेजनी? बहुत अहम कंसेप्ट है कि आपने कई दफा पूछा हुआ है कि, कि जो अनलिस्टेड कंपनीज है उन्होंने बाद में फाइनेंशियल स्टेटमेंट रजिस्ट्रार को जमा करवानी है, तो वो कहता है बताओ अगर वो फाइनेंशियल एजीएम एडजॉर्न हो गई, कंडक्ट नहीं हुई, एडजॉर्न हो गई, एजीएम के अंदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिस्कस नहीं हुई, क्या अब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट भिजवानी है रजिस्ट्रार को? अभी भिजवा, बिल्कुल भिजवानी है, लेकिन उसके, उसके लिख दीजिएगा क्या कि नॉट अडॉप्टेड। क्या लिख देना है कि हम भिजवा तो रहे हैं, we are filing financial statement, बस these financial statement have not been adopted in AGM, these financial statement, ये है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कंसेप्ट। भाई अच्छा मुझे बताइए चलते चलते एंड में सबसे मुश्किल कंसेप्ट क्या था?
अरे सर हम तो आँख लेके आ गए हैं।
अडॉप्शन वाला। चलिए ठीक है, आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।